Chemical combinations के लॉज ने केमिस्ट्री की फील्ड को हिलाकर रख दिया। इन लॉज ने साइंटिस्ट को कई एक्सपेरिमेंट्स करने में मदद की, जिससे केमिस्ट्री की एक ठोस नींव रखी गई। लेकिन फिर भी ये लॉज स्वीकार हो जाएं, इसके लिए एक्सपेरिमेंट द्वारा हासिल हुए सबूत चाहिए थे। ये नाइनटीन सेंचुरी के पहले दशक के आसपास था कि इंग्लैंड के एक केमिस्ट और फिजिसिस्ट जॉन डाल्टन बहुत से क्वेश्चंस को आंसर करने में कामयाब रहे। उन्होंने एक थ्योरी का प्रस्ताव रखा जो तब Dalton's atomic theory के नाम से जानी जाती थी। इस थ्योरी के साथ बहुत से मैटर के बारे में कॉन्सेप्ट्स, जैसे कि मैटर का कॉम्पोजिशन, Atoms और उनके कॉम्बिनेशंस जो कॉम्पाउंड्स को बनाते हैं, बेहतर तरीके से समझे गए। ठीक है, पहले चलिए उनके थ्योरी के छह मेजर पोस्टुलेट्स को जल्दी से देख लेते हैं। पहले उन्होंने कहा कि सभी मैटर एटम से बने हैं, जो कि बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं। दूसरा, उन्होंने सुझाया कि Atoms डिवाइड ना होने वाले पार्टिकल्स हैं जो एक केमिकल रिएक्शन में ना ही बनाए या नष्ट किए जा सकते हैं। तीसरा पोस्टुलेट था, एक एलिमेंट के Atoms का मास और केमिकल प्रॉपर्टीज समान होते हैं। इसी तरह चौथा पोस्टुलेट था कि दो अलग एलिमेंट्स के Atoms का मास और केमिकल प्रॉपर्टीज हमेशा अलग होंगे। पांचवा पोस्टुलेट था कि Atoms छोटे होल नंबर्स के रेशियो में कंबाइन होते हैं कॉम्पाउंड्स बनाने के लिए। आखिरकार Atoms की गिनती और प्रकार एक कॉम्पाउंड के लिए कांस्टेंट होंगे। हमें पता है हमने सारे पोस्टुलेट्स यहां तेजी से बता दिए, लेकिन घबराइए नहीं, हम हर एक पोस्टुलेट को एक एक करके समझेंगे। यहां एक एग्जाम्पल लेते हैं जिसमें एलिमेंट ए और एलिमेंट बी कॉम्पाउंड सी बनाते हैं। पहले पॉइंट ने बताया कि सभी मैटर Atoms से बने हैं, जो कि बहुत छोटे पार्टिकल्स होते हैं। इसका मतलब कि जब हम मैटर को छोटे छोटे सेक्शंस में डिवाइड करते जाते हैं, हमें अंत में Atoms मिलते हैं। तो क्या हम कह सकते हैं कि एलिमेंट्स ए और बी एटम से बने हुए हैं? जी हाँ, असल में कॉम्पाउंड सी भी एटम से बना हुआ है जो साथ में कंबाइन हुए हैं। तो पहला पोस्टुलेट समझने में बहुत आसान था। दूसरा पोस्टुलेट यह था कि Atoms डिवाइड ना होने वाले पार्टिकल्स हैं जो एक केमिकल रिएक्शन में ना ही बनाए या नष्ट किए जा सकते हैं। अब इससे हमारा क्या मतलब है? जी हाँ, इसका मतलब है कि Atoms फंडामेंटल यूनिट की तरह है, इसे और आगे डिवाइड करना मुमकिन नहीं है। और एक केमिकल रिएक्शन में Atoms साथ में कंबाइन होकर एक नया यूनिट बना सकते हैं, लेकिन कोई भी नया एटम बनाया और एग्जिस्टिंग एटम नष्ट नहीं किया जा सकता। तो इस केस में एलिमेंट ए और बी के Atoms कंबाइन हो रहे हैं कॉम्पाउंड सी बनाने के लिए। तो क्या हम कह सकते हैं कि इस केस में कोई नया एटम नहीं बना है? जी हाँ, इसी तरह कोई एटम नष्ट नहीं हुआ है। चलिए अब तीसरे वाले पर आते हैं। तीसरे पोस्टुलेट ने बताया कि एक दिए गए एलिमेंट के Atoms मास और केमिकल प्रॉपर्टीज में आइडेंटिकल होंगे।
अगर हम एलिमेंट ए में जूम करें तो हम देखेंगे कि सभी Atoms जो एलिमेंट ए बनाते हैं सेम हैं। और ये कैसे सेम हैं? Atoms के मास और केमिकल प्रॉपर्टीज आइडेंटिकल हैं। सरल शब्दों में तीसरा पोस्टुलेट बताता है कि दिए गए एलिमेंट के सभी Atoms आइडेंटिकल होते हैं। और क्या ये चौथा पोस्टुलेट भी एक्सप्लेन करता है? जी हाँ, चौथा पोस्टुलेट बताता है कि अलग एलिमेंट्स के Atoms के मासेस और केमिकल प्रॉपर्टीज अलग होते हैं। तो क्या हम ये नोटिस कर सकते हैं कि एलिमेंट ए में जो Atoms हैं वो एलिमेंट बी में जो Atoms हैं उनसे अलग हैं? जी बिल्कुल। और ये किस तरीके से अलग हैं? एलिमेंट ए और बी में जो Atoms हैं उनके मासेस और यहां तक कि केमिकल प्रॉपर्टीज भी अलग हैं। सरल शब्दों में ये बताता है कि अलग एलिमेंट्स के Atoms अलग होते हैं। पांचवा पोस्टुलेट बताता है कि Atoms छोटे होल नंबर्स के रेशियो में कंबाइन होते हैं कंपाउंड्स बनाने के लिए। अब इससे हमारा क्या मतलब है? इस रिएक्शन में एलिमेंट्स ए और बी रिएक्ट होकर हमें कंपाउंड सी देते हैं। अगर हम अच्छे से ऑब्जर्व करें तो कंपाउंड सी के एक यूनिट में एलिमेंट ए के दो Atoms हैं और एलिमेंट बी का एक एटम है, राइट? तो क्या ये होल नंबर्स नहीं है? जी हाँ, इसका मतलब कि कोई भी कंपाउंड में एलिमेंट्स हमेशा एक रेशियो में मौजूद होंगे जिसमें होल नंबर्स शामिल हैं। आप हाफ या थ्री फोर्थ एटम एक दूसरे के साथ कंबाइन होते नहीं पाएंगे। वाटर के केस में हमारे पास हमेशा दो हाइड्रोजन Atoms और एक ऑक्सीजन एटम कंबाइन होते हैं एक यूनिट बनाने के लिए। कार्बन डाइऑक्साइड के एक यूनिट में हमारे पास एक कार्बन और दो ऑक्सीजन Atoms होते हैं। ये सभी कंपाउंड्स के लिए सच है। एक कंपाउंड में एक पर्टिकुलर एलिमेंट के नंबर ऑफ Atoms हमेशा एक होल नंबर होंगे। अब आखिरी पोस्टुलेट देखते हैं। छठा पोस्टुलेट बताता है कि Atoms की गिनती और प्रकार एक कंपाउंड के लिए कांस्टेंट होंगे। वही सेम एक्सप्लेनेशन कि कंपाउंड सी में एलिमेंट ए के दो Atoms और एलिमेंट बी का एक एटम होता है, हमें यह समझाती है। जी हाँ, अगर हम कंपाउंड सी को स्कैन करें तो हमें एक यूनिट में हमेशा एलिमेंट ए के दो Atoms और एलिमेंट बी का एक एटम मिलेगा और ये सभी कंपाउंड्स पर लागू होता है। हमने पहले ही दो एग्जाम्पल्स वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड के देखे हैं। वाटर के एक यूनिट के केस में हमारे पास हमेशा दो हाइड्रोजन के Atoms और एक एटम ऑक्सीजन का होता है और कार्बन डाइऑक्साइड के एक यूनिट में हमारे पास एक एटम कार्बन का और दो एटम ऑक्सीजन के होते हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड में एक एक एटम कार्बन और ऑक्सीजन का होता है, जबकि अमोनिया की एक यूनिट में हमेशा एक नाइट्रोजन का एटम और तीन हाइड्रोजन के Atoms होते हैं। तो एक पर्टिकुलर कंपाउंड में नंबर ऑफ Atoms हमेशा कांस्टेंट होंगे। संक्षेप में ये सभी पोस्टुलेट्स ने केमिस्ट की मदद की इनसे बने एलिमेंट्स और कंपाउंड्स के बिहेवियर समझने में, लेकिन इन एलिमेंट्स और कंपाउंड्स को समझने के लिए Atoms के कॉन्सेप्ट को समझना जरूरी है। चलिए हमारे आने वाले वीडियोस में हम जानेंगे कि Atoms एग्जैक्टली क्या होते हैं, ये कैसे एग्जिस्ट करते हैं, इनके मास और ऐसे बहुत से इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स।